Today I solve exercise 10.2 जो हमारा चैप्टर 10 से algebraic expressions से है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, इसे आपको बहुत ही केयर से देखना होगा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि if m equal to two find the value of. देखो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में फाइव क्वेश्चन है, okay. First m minus two given है, second three m minus five है, third nine m minus nine minus five m है, फोर्थ है three m square minus two m minus seven है, और फाइव है फाइव एम बाई टू। और यहाँ पर देखो हमारे बुक में जो ना ना प्लस है ना माइनस है, पता नहीं क्या दिया है, तो हम इसको लेकर चलते हैं माइनस, ठीक है। और एक बार प्लस पे भी इसको हम देखेंगे, ओके। आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन का वन। हमारा जो इक्वेशन गिवन है वो क्या गिवन है, m equal to to, मतलब सारे इक्वेशन में आपको m का जो वैल्यू पुट करना है वो टू करना है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, m minus two है, ओके। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा m minus two है, बट आपको क्या करना है ना कि m का जो वैल्यू है उसे टू पुट करना है। तो लिखेंगे put put m equal to two, okay. तो m का वैल्यू हम क्या कर देंगे, इसमें पुट कर देंगे। तो ये हो जाएगा m के जगह two minus two equal to क्या आ जाएगा, जीरो, यानी ये जो आपका वैल्यू आया वो जीरो आ गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है। क्वेश्चन टू देखो इसका थ्री एम माइनस फाइव है, थ्री एम माइनस फाइव, आपको क्या पुट करना है, पुट करना है m का वैल्यू टू। तो लिखेंगे put m equal to two. हमारा इक्वेशन है थ्री एम माइनस फाइव, तो थ्री का थ्री, m का वैल्यू हमें टू पुट करना है, माइनस फाइव, यहाँ से हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स माइनस फाइव, सिक्स में से फाइव जाएगा ये वन आ जाएगा, यानी हमारा वन आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन क्या है, nine minus five m, nine minus five m, आपको क्या पुट करना है, m का वैल्यू पुट करना है हमें टू।
Put m equal to two. आपका जो इक्वेशन है nine minus five into m का वैल्यू टू, तो यहाँ से नाइन माइनस फाइव टू जा टेन। अब यहाँ देखो नाइन में से टेन जाएगा, क्या होगा, वन आएगा। बट यहाँ देखो कंडीशन क्या है कि जब ग्रेटर का साइन हो वही हमारा आंसर में भी राइट करना होता है। तो ग्रेटर का साइन क्या है, माइनस, यहाँ पर लगाएंगे माइनस, तो यानी आपका माइनस वन आंसर होगा। ठीक है, थर्ड के बाद फोर देखो, फोर क्वेश्चन क्या है, फोर है हमारा कि three m square minus two m minus seven, three m square minus two m minus seven. हमें पुट क्या करना है, हमें एम का जो वैल्यू पुट करना है टू पुट करना है। Put m equal to two, तो थ्री एम का वैल्यू टू रखेंगे, टू का square minus two into two minus seven. यहाँ से होगा थ्री इंटू टू टू जा फोर, टू टू जा फोर माइनस सेवन। यहाँ से हो जाएगा थ्री फोर थ्री जा twelve minus four minus seven, ये होगा ट्वेल्व। सेवन और फोर को ऐड करेंगे, देखो ये माइनस सेवन है और ये माइनस फोर है, तो जब दोनों का साइन एक जैसा हो, माइनस माइनस क्या होते हैं प्लस, लेकिन हमारा ध्यान देना है कि जो ग्रेटर का साइन रहता है उसी को लिखना पड़ता है। तो हम यहाँ से क्या हो जाएगा minus eleven, minus seven minus four minus eleven. अब इसको माइनस करोगे वन आ जाएगा। ठीक है, अब एक बात बताओ, सबको समझ में आ रहा है ना? किसी को कोई भी डाउट हो आप कमेंट करो। ठीक है, अब देखो फोर, फोर कंप्लीट हो गया ना, फाइव देखेंगे। फाइव क्वेश्चन देखो, फाइव है हमारा फाइव एम बाई टू, और ये देखो हमारे बुक में ना प्लस दिया है ना माइनस दिया है, तो हम क्या करते हैं प्लस पे ही बना देते हैं। ठीक है, या माइनस पे बना देते हैं। आप लोग चेक कर लेना, आपके बुक में प्लस होगा तो प्लस पे बनाना, माइनस है तो माइनस पे बनाना। और आपको जो वैल्यू पुट करना है एम का वैल्यू उसमें पुट करना है टू। तो यहाँ से five into two by two minus four, तो क्या हो जाएगा, ये टू टू कैंसिल, ये फाइव माइनस फोर, ये आ जाएगा वन, यानी हमारा वन आंसर। ठीक है, यदि आपके बुक में या माइनस की जगह प्लस गिवन हो तो आप प्लस पे कर लेना, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, यानी फाइव और फोर ऐड होगा तो नाइन आ जाएगा। ठीक है, यही दोनों में फ़र्क है। चलो कंप्लीट होता है सबका क्वेश्चन वन, किसी को कोई डाउट नहीं आया?
नहीं है ना किसी को डाउट? अब देखो क्वेश्चन टू देखो, क्वेश्चन टू क्या है, if p equal to minus two तो फाइंड द वैल्यू ऑफ, यहाँ भी हमारा गिवन है इक्वेशन और इस इक्वेशन में पुट करना है p का वैल्यू माइनस टू। क्या पुट करना है, minus two. Question number two का फर्स्ट क्या है, फोर पी प्लस सेवन है। चलो पुट क्या करना है, एम पी का वैल्यू माइनस टू, राइट करेंगे p equal to minus two. तो यहाँ पर देखो ये फोर है और p का वैल्यू माइनस टू पुट करना है, प्लस सेवन, ये हो जाएगा फोर टू जा माइनस एट और प्लस सेवन, यहाँ से आएगा माइनस वन, ये आपका आंसर। ठीक है, क्वेश्चन टू देखो, इसका सेकंड है कि minus three P square, minus three P square plus four P plus seven, ये आपका क्वेश्चन है। हमें पुट करना है p equal to, p equal to minus two, यहाँ से होगा माइनस थ्री इंटू पी यानी माइनस टू है ना, तो माइनस टू का square plus four into minus two और प्लस सेवन, यहाँ से हो जाएगा माइनस टू को टू टाइम्स करेंगे, टू टू जा फोर, तो minus three into four plus ये फोर टू जा माइनस एट और प्लस सेवन, यहाँ से हो जाएगा minus twelve plus minus minus eight और प्लस सेवन, यहाँ से होगा ट्वेल्व और एट ट्वेंटी और प्लस सेवन, यहाँ से देखो तो माइनस ट्वेंटी में से प्लस सेवन को जब माइनस करेंगे तो माइनस थर्टीन आएगा, ये हमारा आंसर। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्या है, minus two P Q, minus two P Q minus three P square minus three P square plus four P plus four P और प्लस सेवन है। ठीक है, अब देखो तो इसमें क्या करेंगे, पुट करेंगे, put p equal to minus two, तो यहाँ से होगा माइनस टू और p का वैल्यू माइनस टू का whole cube minus three p का वैल्यू माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर पी का value minus two plus seven, यहाँ से minus two minus eight minus three minus four plus minus eight और प्लस सेवन, ये देखो एट टू जा सिक्सटीन और ये माइनस माइनस प्लस होंगे, ये minus minus plus three four जा ट्वेल्व और ये माइनस एट और प्लस सेवन। अब देखो जो प्लस है ना उनको एक साथ ऐड करेंगे तो सिक्सटीन और सेवन, सिक्सटीन और सेवन जो होगा ना ये ट्वेंटी और ट्वेंटी और थ्री ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में टेन ऐड करोगे तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में टू ऐड करोगे थर्टी फाइव, अब माइनस कर दो एट, तो यहाँ से हमारा आ जाएगा eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, यानी सेवन और ये टू, ट्वेंटी सेवन हमारा आंसर आएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा कंप्लीट होता है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। ये बोला है find the value of the following expression when x equal to minus one. तो अब ये देखो, अब क्वेश्चन नंबर थ्री को देखेंगे। क्वेश्चन थ्री है, थ्री का फर्स्ट इक्वेशन क्या गिवन है आपका, टू एक्स माइनस सेवन। अब इक्वेशन हमारा है टू एक्स माइनस सेवन, ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ बोला है कि find the value of the following expression when x equal to minus one, यानी हमारा जो x का वैल्यू पुट करना है वो हमें माइनस वन पुट करना है। तो क्या करेंगे, टू इंटू माइनस वन और माइनस सेवन, और ये बात लिखना ज़रूरी है कि put x equal to minus one, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये माइनस टू और ये माइनस सेवन, ये हो जाएगा माइनस नाइन योर आंसर। ठीक है, आया समझ में? चलो फर्स्ट कंप्लीट हुआ। इसका सेकंड देखो क्या है, minus x plus p minus x plus two, हमें पुट करना है x का वैल्यू माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस और x का वैल्यू माइनस वन प्लस टू, ये वन प्लस टू ये हो जाएगा थ्री। नेक्स्ट थर्ड देखो, x square two x plus one है, x square two x plus one है, यहाँ पर क्या पुट करेंगे, put x equal to minus one, तो यहाँ से हो जाएगा माइनस वन का whole square plus two into minus one plus one, ये one minus two plus one, one one two minus two equal to zero, your answer.
फोर्थ क्वेश्चन देखो, फोर्थ क्वेश्चन क्या है, two x square minus x minus two, two x square minus x minus two है। अब यहाँ भी हमें पुट क्या करना है, पुट करना है एक्स का जो वैल्यू माइनस वन, तो टू माइनस वन का होल स्क्वायर, ये माइनस वन, ये माइनस टू। यहाँ से देखो ये टू माइनस माइनस प्लस और ये माइनस टू कट गया, यहाँ से प्लस वन आंसर आ गया, ठीक है। तो थर्ड भी हमारा कंप्लीट होता है हुआ सबका। चलो क्वेश्चन फोर देखो आप, फोर क्या है कि if a equal to two b equal to minus two find the value of, यानी ए और बी दोनों का वैल्यू हमें गिवन है। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर का फर्स्ट क्या गिवन है हमारा, गिवन है क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट क्वेश्चन है कि a square plus b square, ठीक है। हमें पुट क्या करना है, हमें पुट करना है ए का वैल्यू टू और बी का value minus two. Put a equal to two और b equal to minus two, तो इसमें पुट कर दो, टू का स्क्वायर हो जाएगा, अब प्लस माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, ये फोर फोर क्या हो जाएगा एट, योर आंसर, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन देखो, a square plus a b plus b square, ठीक है। अब यहाँ भी हमें पुट करना है, put a equal to two और b equal to minus two, तो यहाँ से ए का वैल्यू टू का स्क्वायर कर देंगे plus two into minus two और बी का वैल्यू माइनस टू का स्क्वायर, यहाँ से टू टू जा फोर और ये माइनस फोर और ये प्लस फोर, ये प्लस और माइनस कैंसिल, यहाँ से फोर योर आंसर, ठीक है। सेकेंड के बाद थर्ड देखो, थर्ड क्वेश्चन है कि a square minus b square, यहाँ भी पुट वही करना है, put a equal to two और b equal to minus two, तो टू का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, टू टू जा फोर माइनस टू टू जा फोर, यानी ये हमारा जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो फोर नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। फाइव देखो, फाइव क्या है, फाइव देखो बुक में, when a equal to zero b equal to minus one find the value of the given expression, यानी ए का वैल्यू पुट करना है जीरो, बी का वैल्यू माइनस वन। आइए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं।
देखो इसमें कोई क्वेश्चन छोड़ भी देते हैं तो आप खुद से भी कर सकते हो, क्योंकि ये इजी है बहुत, ठीक है ना। और ये आपको आने वाले समय में आगे की क्लास में जाओगे तो ये सब काम देगा, इसलिए इस सब इम्पॉर्टेंट है और इसे अच्छे से आपको पढ़ना होगा। Two A plus two B है, ठीक है। हमें पुट करना है put A equal to zero और B equal to minus one. ये हो गया two into zero plus two into B हो गया माइनस वन। यहाँ से जीरो और ये माइनस टू, यहाँ आ गया माइनस टू योर आंसर, ठीक है। Second question, two A square plus B square plus one, हमें पुट करना है A equal to zero, B equal to minus one. Two A put कर दो जीरो, बी पुट कर दो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, ये जीरो का square zero, zero into two zero plus one plus one, ये वन जीरो वन और one two. Okay, third question, two A square B, two A B square plus A B, ये क्वेश्चन है और इसे पुट करना है क्या इसमें, put A equal to zero और B equal to minus one. Two A का वैल्यू जीरो का स्क्वायर और बी का वैल्यू माइनस वन पुट कर दो, प्लस टू ए का वैल्यू जीरो पुट करो और बी का वैल्यू माइनस वन पुट, ए का जीरो बी का माइनस वन। देखो जीरो में किसी भी कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना हो, उसमें जीरो से मल्टीपल करोगे वो जीरो ही होने वाला। यहाँ भी सब जीरो ही कर देगा और यहाँ भी जीरो, और जीरो जीरो कभी भी ऐड करोगे जीरो ही होगा, ठीक है ना। इस बात को हमेशा याद रखिएगा। जैसे मान लो कोई यदि आपको जीरो के प्रॉपर्टीज के बारे में प्रॉब्लम होता है तो थोड़ा सा आपको इसमें चर्चा कर देते हैं कि मान लो कि जीरो में मान लो कोई भी नंबर है, एनी नंबर, एनी नंबर है, उसमें आप जीरो ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, वो हमेशा क्या होगा, एनी नंबर ही मिलता है। और एनी नंबर में जीरो से मल्टीपल करोगे तो जीरो ही होने वाला है, ठीक है। जैसे कोई आपसे बोल दे कि सेवेंटी में जीरो ऐड करो, क्या होगा, सेवेंटी होगा। इसको एग्जाम्पल के तौर पर लोगे तो ऐसे भी आप समझ सकते हो। मान लो आप लोग सी देखे हो, सी मतलब समुंदर, ठीक है, आप समुंदर देखे हो, अब समुंदर जो होता है ना, ये बहुत बड़ा चीज़ होता है, ठीक है। अब उस समुंदर से हम आपसे बोलेंगे कि जाओ उस समुंदर में से एक बाल्टी या दो बाल्टी, दो बाल्टी पानी निकाल दो, ठीक है। तो समुंदर में से दो बाल्टी पानी निकालोगे तो क्या समुंदर में कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा ना। तो ठीक उसी तरह हमारे जो भी नंबर होते हैं उस नंबर में से यदि आप जीरो को माइनस करोगे, ठीक है, वो हमेशा हमारा नंबर ही रहता है, ठीक है, इसे हमेशा याद रखना। अब चलो क्वेश्चन फोर देखो क्या है। फोर है कि A square plus A B plus two, इसमें आपको पुट क्या करना है, put A equal to zero, B equal to minus one. तो यहाँ हो जाएगा जीरो का square plus zero into minus one और प्लस टू, ये होगा zero plus zero plus two, ये टू योर आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव भी हमारा कंप्लीट होता है। अब सिक्स देखो, सिक्स उससे थोड़ा कठिन लगेगा आप लोगों को, लेकिन है बहुत आसान। अब ध्यान से देखो, simplify the expression and find the value of x is equal to two. मतलब ये जो हमारा इक्वेशन है इसमें क्या करना है, पहले तो आपसे बोला है कि इसको सिंप्लीफाई करो, मतलब जो इक्वेशन है इसको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने के बाद जो हमारा x आएगा उस x के जगह क्या पुट करना है, टू पुट करना है। तो आइए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का first, x plus seven four into x minus five. इसमें कुछ न्यू चीज़ आया है जो आप लोग को सीखना होगा। X plus seven plus four और एक्स को मल्टीपल करोगे ना तो ये फोर एक्स होगा, फोर और फाइव को करोगे फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब यहाँ देखो फोर एक्स और एक्स ये फाइव एक्स हो गया, ट्वेंटी में से सेवन को जब माइनस करोगे तो क्या होगा, ये होगा थर्टीन, लेकिन ग्रेटर का साइन माइनस है इसलिए हमने यहाँ पर माइनस लिखा। अब हमें पुट क्या करना है, एक्स इक्वल टू टू। हमने जो इक्वेशन गिवन था उसको हमने सिंप्लीफाई किया, सिंप्लीफाई करने के बाद हमें पुट करना है एक्स इक्वल टू टू। तो जो हमने सिंप्लीफाई करके इक्वेशन लाया है वो क्या है, फाइव एक्स, तो five into two minus thirteen, ये होगा फाइव टू जा टेन माइनस थर्टीन, टेन में से थर्टीन जाएगा माइनस थ्री आंसर, ठीक है। इसका सेकंड क्वेश्चन, सेकेंड है three into x plus two plus five x minus seven. अब ये देखो, इनको मल्टीपल करेंगे, थ्री एक्स, थ्री को टू से करेंगे six plus five x minus seven, three x और फाइव एक्स एट एक्स, सेवन और माइनस फाइव ये हो जाएगा माइनस सेवन और सिक्स ना, माइनस सेवन और सिक्स माइनस वन। हमारा इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर दिया। सिंप्लीफाई करने के बाद आपको क्या करना है, पुट कर देना है x का वैल्यू टू। जब हमने पुट किया तो eight into two minus one ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस वन यानी फिफ्टीन। ओके, थर्ड देखो, थर्ड क्या है, six x plus five into x minus two. पहले इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे तो सिक्स एक्स प्लस फाइव और एक्स से करेंगे फाइव एक्स, फाइव और टू से करेंगे फाइव टू जा टेन। अब इसमें इक्वेशन को पुट कर देंगे, या पहले ऐसे कर लो, सिक्स एक्स और फाइव एक्स ये होंगे आपका इलेवन एक्स माइनस टेन, इसमें पुट कर दो, put x equal to two, तो eleven into two minus ten, यहाँ से हो जाएगा इलेवन टू या twenty two minus ten equal to twelve हो गया। इसमें एक फोर नंबर भी है, उससे भी हम करते हैं सॉल्व। फोर नंबर है कि four two x minus one plus three x plus eleven, ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर है। अब देखो इसे सॉल्व करना है तो सबसे पहले इस इक्वेशन को करेंगे, फोर टू जा एट एक्स, फोर वन जा four plus three x plus eleven. अब देखो तो क्या करेंगे, एट एक्स और थ्री एक्स ये इलेवन एक्स, इलेवन और फोर ये हो जाएंगे हमारा सेवन। पुट कर देंगे x equal to two, eleven into two minus seven, ये हो गया ट्वेंटी टू माइनस सेवन, तो यहाँ से आ जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, तो सिक्स कंप्लीट हो गया। सेवन देखो, सेवन है कि simplify this expression and the find their value of x equal to three, a equal to minus one और b equal to minus two. इसमें आपको a b x a b तीनों का वैल्यू पुट करना है। ठीक है, आई इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, सेवन का फर्स्ट है Three x minus five minus x plus nine. तो देखो तो सबसे पहले हमें पुट क्या करना है, ए का वैल्यू माइनस वन, बी का वैल्यू माइनस टू। लेकिन हम देख रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ तो एक्स एक्स ही है, सिर्फ एक्स एक्स है ना, तो पहले इसको सॉल्व करो। थ्री एक्स में से एक्स माइनस करेंगे तो ये टू एक्स होगा, ये नाइन में से फाइव को माइनस करेंगे ये कितना होगा, ये फोर हो जाएगा। तो यहाँ से टू एक्स प्लस फोर आ गया। अब अपने बुक में देखो एक्स का जो वैल्यू पुट करना है वो क्या पुट करना है, x equal to three put करना है। तो यहाँ से टू इंटू थ्री अब प्लस फोर हो जाएगा, तो थ्री टू जा सिक्स अब प्लस फोर ये हो जाएगा टेन आंसर। मतलब ए, एक्स ए बी का जो वैल्यू यहाँ पर गिवन है आपका, ठीक है, जहाँ नीड होगी वहीं पर उसको रखेंगे, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो, इसका सेकंड क्वेश्चन है two minus eight x plus four x plus four, ठीक है। अब देखो ये टू का टू, एट एक्स में से फोर एक्स जाएगा माइनस फोर एक्स और प्लस फोर, यहाँ से माइनस फोर एक्स, फोर और टू सिक्स, एक्स सिर्फ है ना, तो हमें पुट करना है एक्स का वैल्यू थ्री। तो यहाँ से माइनस फोर इंटू थ्री और प्लस सिक्स, ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व और प्लस सिक्स, ये हो जाएगा माइनस सिक्स your answer. अब चलो इसका थर्ड देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, इसमें बहुत सारा लेकिन क्वेश्चन है ना, कोई बात नहीं, हम लोग सारे सीखेंगे। Three a plus five, three a plus five minus eight a plus one है, ठीक है। अब इनको करो तो सबसे पहले एट ए में से माइनस एट ए करेंगे तो माइनस फाइव ए आ जाएगा, फाइव और वन सिक्स हो जाएगा। और हमें ए का वैल्यू इसमें क्या पुट करना था, ए का वैल्यू माइनस वन लिखेंगे, put a equal to minus one, तो ये हो जाएगा minus five into minus one और प्लस सिक्स, ये फाइव प्लस सिक्स ये हो जाएगा इलेवन आंसर। अब इसका फोर नंबर देखते हैं। फोर नंबर क्या है, ten minus three b minus four minus five b. तो यहाँ से टेन में से फोर जाएगा सिक्स, फाइव और थ्री एट बी। यहाँ से पुट कर देंगे बी का वैल्यू, बी का वैल्यू क्या दिया है आपको गिवन माइनस टू, तो six minus eight into minus two हो गया। यहाँ से हो जाएगा six minus minus plus sixteen हो जाएगा, सिक्सटीन और सिक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर आंसर। अब इसका फाइव है, फाइव है कि two A minus two B, two A minus two B minus four minus five और प्लस ए है। यहाँ देखो ए और बी दोनों लिया है तो हम क्या कर देंगे, दोनों को पुट कर देंगे। तो पहले तो two A minus two B और ये देखो फाइव और फोर माइनस नाइन और प्लस ए। अब ये देखो टू ए और A three A minus two B और माइनस नाइन, यहाँ पर पुट कर देंगे। ए का वैल्यू पुट करना है आपको आ, थ्री, थ्री करना है कि माइनस वन, माइनस वन करना है, और बी का वैल्यू पुट करना है माइनस टू। तो ये हो जाएगा three into minus one minus two, B का value minus two minus nine, यहाँ से minus three minus minus plus four, ये माइनस नाइन, नाइन फोर कितना, नाइन थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर जाएगा, सॉरी ट्वेल्व में से फोर जाएगा एट ना, एट हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, लेकिन नहीं गलत हो गया, क्योंकि देखो माइनस थ्री और minus nine minus twelve plus four, इसको करेंगे तो माइनस एट आएगा। ठीक है, तो सेवन नंबर भी हमारा कंप्लीट होता है इसी के साथ। अब एट नंबर देखते हैं क्या है। देखो एट नंबर क्वेश्चन है, एट में भी दो क्वेश्चन है, कोई बात नहीं। एट में देखो आपका इक्वेशन है Z cube minus three Z minus ten, आपको पुट करना है जेड इक्वल टू थ्री। तो क्या करेंगे, पहले इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो जेड क्यू माइनस थ्री और जेड से करेंगे थ्री जेड, थ्री और माइनस टेन से करेंगे प्लस, ये कितना टेन थ्री जा थर्टी हो जाएगा। अब पुट कर दो जेड का वैल्यू टेन, तो टेन का होल क्यू हो जाएगा, माइनस थ्री इंटू टेन हो जाएगा और प्लस थर्टी, तो वन थाउजेंड ये थ्री और प्लस थर्टी, थर्टी ना थर्टी, तो थर्टी माइनस प्लस कैंसिल, हमारा जो आंसर होगा वन थाउजेंड हो जाएगा। ठीक है, ये था एट का फर्स्ट। सेकंड यहाँ देख लेते हैं, P square minus two P minus hundred. ठीक है, अब देखो यहाँ पर पी का वैल्यू पुट करना है माइनस टेन, तो यहाँ हो जाएगा माइनस टेन का whole square two into minus ten minus hundred, ये हो जाएगा हंड्रेड और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और minus hundred, minus plus cancel, ये आ जाएगा ट्वेंटी हमारा आंसर। ठीक है, एट नंबर कंप्लीट। नाइन देखो, what should be the value of a if the value of two x square plus x minus a equal to five when x equal to zero. देखो नाइन नंबर आपका क्वेश्चन है, कि two x square plus x minus a equal to five, ठीक है। और आपको x का वैल्यू जो पुट करना है वो जीरो पुट करना है, put x equal to zero. तो यहाँ से हो जाएगा टू इंटू जीरो का square plus zero minus a equal to five, ये हो जाएगा zero plus zero minus a equal to five. तो यहाँ से हमारा ए इक्वल टू आ जाएगा माइनस फाइव, ये हमारा आंसर, ठीक है। Nine number complete. Ten number देखो, simplify the expression and find the value of when a equal to five and b equal to minus three. मतलब क्या है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, ये दिया इक्वेशन, ठीक है, ए और बी का वैल्यू आपको गिवन है टेन नंबर में। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ten number, two a square plus a b अब plus three minus a b है, आपको पुट करना है ए इक्वल टू फाइव और b equal to minus three. पहले से सॉल्व करो, टू और ए से करेंगे तो टू ए स्क्वायर, टू और ए बी से करेंगे two a b plus three minus a b. यहाँ से करोगे तो देखो two a square, two a b और माइनस ए बी करेंगे तो प्लस ए बी आ जाएगा, क्यों घट जाएगा, अब प्लस थ्री। अब ए और बी का वैल्यू पुट कर दो, टू का टू, ए का वैल्यू है फाइव तो फाइव का स्क्वायर, ए का वैल्यू फाइव, बी का वैल्यू माइनस थ्री, अब प्लस थ्री। ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और टू से करेंगे फिफ्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, अब प्लस थ्री। यहाँ से देखो फिफ्टी में से फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो ये होगा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और थ्री ऐड कर देंगे थर्टी एट, ये हमारा आंसर। तो देखो सारे क्वेश्चन का आंसर आ गया होगा, जा करके आप मैच करा सकते हो पीछे। ऐसे आंसर देखने की कोई नीड नहीं है क्योंकि आंसर आ ही रहा होगा, ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं जिसका आंसर नहीं आ रहा होगा, ठीक है। तो सारे हम लोग क्वेश्चन कर लिए, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू सो मच। ऐसे ही वीडियो जितना हो सके सपोर्ट करिए मेरे को, और दोस्तों में जितना हो सके शेयर जरूर करिएगा।